दोस्तों, अगर आप भी इंटरनेट यूज करते हैं और आपका इंटरनेट बहुत ही जल्दी खत्म हो जाता है, जैसा कि आपको पता है कि आज के डेट में इंटरनेट की प्राइस भी काफी ज्यादा हाई हो गई है और आपने देखा होगा डेढ़ जीबी हमको मिलता है, कभी-कभी तो लोग वन जीबी का भी रिचार्ज करवा लेते हैं डेली वन जीबी का। तो कब हमारा वन जीबी कब हमारा डेढ़ जीबी खत्म होता है हमको पता नहीं चलता है। हम रात में जब पबजी खेलने बैठते हैं तो क्या पता चलता है कि हमारा इंटरनेट खत्म है। जब हम यूट्यूब पर कोई वीडियो देखते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारा इंटरनेट खत्म है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दो ऐसी कमाल की सेटिंग के बारे में बताएंगे। अगर आप यह सेटिंग कर लेते हैं तो आपका इंटरनेट बिल्कुल भी खर्च नहीं होगा। यानी जितना आप यूज करेंगे, अगर आप पाँच एमबी यूज करते हैं तो पाँच एमबी खर्च होगा, अगर आप दस एमबी यूज करते हैं तो आपका दस एमबी खर्च होगा। आपका फालतू इंटरनेट बिल्कुल भी खर्च नहीं होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, आपको एक छोटा सा काम करना है। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना, आप लोग लाइक नहीं करते, भूल जाते हैं, तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना और आप इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप, Facebook, जहां पर भी आप शेयर करना चाहते हैं। और हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। और हमारा गेमिंग चैनल है प्रजापति लाइव, अगर आप Subscribe करना चाहते हैं तो Subscribe कर सकते हैं। यहाँ पर हम डेली नई नई वीडियो डालते रहते हैं पबजी से रिलेटेड, और यूसी भी आपको मिल सकती है। तो दोस्तों जो पहली सेटिंग, आपको अपनी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको सर्च करना है ऐप। आप यहाँ से भी ऐप लिख के सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऐप का सेक्शन मिल जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और आपको मैनेज ऐप पर क्लिक करना है, ठीक है। यानी जो आपके फोन में सारी एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे फोन में कितनी सारी एप्लीकेशन है। तो आपको यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना है, आप जिस भी एप्लीकेशन को ज्यादा यूज करते हैं, जैसे मान लो Facebook है, अगर मैं Facebook पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाटा यूज का, आप देख सकते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा। पहला है मोबाइल डाटा का, दूसरा है वाईफाई का, तीसरा है बैकग्राउंड डाटा का। अगर आप पहला ऑफ कर देते हैं तो मोबाइल डाटा से आपका Facebook नहीं चलेगा, तो यह चीज हमको ऑफ नहीं करनी है, On कर देनी है। अगर आप वाईफाई का ऑफ कर देते हैं तो वाईफाई से आपका Facebook नहीं चलेगा, तो यह भी आप अपने हिसाब से On ऑफ कर लेना। अब जो तीसरा सेटिंग है यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तीसरा सेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों हम इसको ऑफ कर देते हैं, अगर यहां से हम इसको ऑफ कर देते हैं तो हमारा जो Facebook है वो बैकग्राउंड में नहीं चलेगा। आपने देखा होगा जब भी आप अपने फोन में रखते हैं तो आपको Facebook की तरफ से कोई नोटिफिकेशन आता है, जब भी कोई फोटो अपलोड करता है तो आपको नोटिफिकेशन बता देता है, हाँ इस बंदे ने फोटो डाला है, वीडियो अपलोड किया, जो भी किया है आपको Facebook में नोटिफिकेशन आता है। तो अगर आप इस चीज को ऑफ करके रखेंगे तो वह नोटिफिकेशन नहीं आएगा, यानी बैकग्राउंड में यह जो Facebook है वह डाटा नहीं लेगा, बैकग्राउंड में चलेगा नहीं, आपके मोबाइल पर लोड नहीं आएगा, आपका इंटरनेट खर्च नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि हाँ नोटिफिकेशन आए, बैकग्राउंड में चले, आपका इंटरनेट बैकग्राउंड में यह एप्लीकेशन यूज करे, तो आप यहाँ से इसको On कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका डाटा खर्च ना हो तो आप यहाँ से इसको ऑफ कर देना। और अगर आप यह चेक करना चाहते हैं कि Facebook ने आज, ठीक है, आज आपका कितना डाटा लिया, तो आप यहाँ पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अभी तक इसने मात्र 400 के बी, ठीक है, मैं इसको चलाया भी नहीं, 400 के बी यह बैकग्राउंड में चल के मेरा डाटा यूज कर लिया है। अब अगर मैं व्हाट्सअप की बात करूं, व्हाट्सअप ने आज कितना डाटा यूज किया है, यानी मैंने अभी व्हाट्सअप ओपन भी नहीं किया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि दो एम बी, ठीक है, लगभग तीन एम बी तक व्हाट्सअप बिना पूछे, ठीक है, अपने आप से लगभग ढाई तीन एम बी तक यूज कर लिया। आप देख सकते हैं साढ़े तीन एम बी यहाँ पर शो कर रहा है। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो यह जो साढ़े तीन एम बी लिया था यह खर्च नहीं करेगा। तो आपको अपने हिसाब से उन सारे एप्लीकेशन का बैकग्राउंड डाटा बंद कर देना है जिसे आप यूज नहीं करते, नहीं तो आप जिसे यूज भी करते आप उसे बंद कर सकते हैं। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे तो जब आप व्हाट्सअप ओपन करेंगे तब सारी चीजें आपको पता चलेंगी, सारे के सारे नोटिफिकेशन आएंगे, ठीक है, सारे के सारे नोटिफिकेशन आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो। तो यह चीज आप कर लेना, इससे आपका जो इंटरनेट है बहुत ज्यादा बच जाएगा। अब जो दूसरी सेटिंग है, आपको अपने सेटिंग में ही जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको जाना है डेवलपर ऑप्शन में। अब डेवलपर ऑप्शन कहाँ पे होता है, आपको अपने अबाउट फोन में जाना है और आपको M I U I version पे यहाँ पर सात बार टैप करना है, ठीक है। जब आप टैप करेंगे ना तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। हो जा भाई, बैक आ जा। आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है। अब आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा तो आपको सिंपली क्लिक करना है। अब आपको यहाँ से एक ऑप्शन को सर्च करना है, मैं दिखा देता हूँ किधर गई, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी नीचे है, किसी किसी के फोन में ऊपर होगा, तो आपको यही सर्च करना है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पर सेट कर देना। अगर आप ऐसा करेंगे तो जो भी आपके फोन में बैकग्राउंड में एप्लीकेशन होती हैं वह आपके डाटा को यूज नहीं कर पाएंगी। और आप एक चीज कर देना यार, इन सबको हटा देना, ठीक, ताकि यह जो एप्लीकेशन है आपके बैकग्राउंड में ना चले, आपके डाटा को कंज्यूम ना करे। तो दोस्तों काफी कमाल की सेटिंग, अगर आप इन दोनों सेटिंग को कर लेते हैं ना तो आप देखना, आज यूज करके देखना, आपका इंटरनेट काफी ज्यादा बचेगा। उम्मीद करता हूं कि आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।